दोस्तों, अगर आपके बर्ड्स ने कुछ जहरीला खा लिया है तो आपको उसका एक ख़ास तरीके से ख्याल रखना पड़ेगा। दोस्तों, उसका treatment का एक तरीका होता है। दोस्तों, अगर आपके बर्ड्स जहरीले कुछ खा ले तो उनका treatment करना बहुत आवश्यक हो जाता है, नहीं तो वो आपके बर्ड्स मर सकते हैं। तो आप कैसे समझे कि आपके कौन से गलती की वजह से आपका बर्ड्स को जहरीला कुछ खा लिया, वो जहरीली चीज़ क्या हो सकते हैं जो बर्ड्स खा लेते हैं, और अगर खा भी ले तो कैसे उनका treatment किया जाए वो जानना ज़रूरी होता है। तो वो सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़रूरी होने वाली है। दोस्तों, मैं हूँ तुहिन विश्वास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Happy Budgies. दोस्तों, इस पूरे वीडियो को देखते रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसे क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो की मेन टॉपिक। दोस्तों, आप जब केज रख रहे हो तो उसमें कई तरह की समस्या होती है, मुझे पता है, लेकिन उसमें से एक समस्या जो है वो है चींटियों की समस्या। बहुत लोगों का ये परेशानी होती है कि उनके केज में चींटियाँ आ जाती है और बहुत सारे अगर चींटियाँ हो जाए तो मटकी में भी घुस जाती है, और मटकी में अगर घुस गई तो हो सकता है अगर मटकी में एक BABY BIRDS हो, न्यूबॉर्न BABY BIRDS हो, बच्चे हो, तो उन्हें चींटियाँ मार सकती है। तो उनसे बचने के लिए कई लोग कई तरह के उपाय निकाल रहे हैं। वो बहुत तरीके की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं चींटियों को उनके बर्ड के से दूर रखने के लिए। लेकिन एग्जैक्टली क्या करना चाहिए उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाई है, आप उसे जाकर देख सकते हैं मेरे चैनल पर। लेकिन जो लोग बहुत करते हैं, एक चीज़ बहुत लोग ये कर रहे हैं, वो है केमिकल मेडिसिन, केमिकल दवाई, पेस्टिसाइड्स, वो केज के अंदर बहुत लोग स्प्रे करते हैं, जैसे गैमाक्सिन। इसके बारे में मैंने भी उस वीडियो में बताया था कि ये करना बिल्कुल सही नहीं है, ये एक बहुत poisonous केमिकल होता है। अगर ये केमिकल आप केज के अंदर स्प्रे करेंगे तो बर्ड्स केज के अंदर जो भी होता है वो सब चीज़ वो लोग मुंह में लेते हैं, वो खाते रहते हैं। आप देखेंगे अगर केज के अंदर बहुत सारे बर्ड्स हैं तो वो हमेशा कुछ ना कुछ केज के नीचे, अ, मतलब चोंच से ढूंढते रहते हैं, खाना खाने की कोशिश करते रहते हैं हमेशा। तो अगर अंदर केमिकल कोई पेस्टिसाइड हो अगर उनके छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स भी अंदर हो तो वो भी बर्ड्स खाएंगे। तो ये है वो जहरीले चीज़ें जो बर्ड्स खा सकते हैं। तो अगर आप गैमाक्सिन की तरह कोई केमिकल मेडिसिन यूज़ कर रहे हो तो आपको हमेशा ध्यान रखना होगा कि आप उसे केज के अंदर ना स्प्रे करें, उसे केज के बाहर एक वो लक्ष्मण रेखा जिसे कहते हैं उसकी तरह हम पूरे केज के चारों ओर हम उसे स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन उसमें भी खतरा रहता है कि जब आप उसे स्प्रे कर रहे हो तो उसका छोटा-छोटा ड्रॉपलेट हवा में फ्लो होकर केज के अंदर जा सकती है, बर्ड्स के आँख और नाक में जा सकती है, बर्ड्स के खाने में, पानी में गिर सकते हैं, तो उससे समस्या होगी। तो जितना हो सके आप केमिकल दवाई, केमिकल पेस्टिसाइड्स को दूर रखें और जो नेचुरल तरीका है उससे अपनाएं। लेकिन अगर आपने केमिकल पेस्टिसाइड्स यूज़ किए तो और वो अगर आपने अपने केज के अंदर डाल दिए और अगर आपने उस आपके कुछ बर्ड्स ने उसे खा लिया तब क्या करना चाहिए, तो उसी के बारे में मैं अभी बताऊंगा। दोस्तों, अगर आपने ऐसा कुछ किया है तो आप समझेंगे कैसे कि आपके बर्ड्स ने वो जहरीले चीज़ें, वो पॉइजनस, वो केमिकल मेडिसिन्स खा ली है। तो आप देखेंगे अगर आपके बर्ड्स ने वो खाए होंगे तो आप देखेंगे कि एक दो दिन में आपके बर्ड्स बिल्कुल इनएक्टिव हो जाएंगे, कोई एक्टिवनेस नहीं रहेगा, वो चुपचाप एक कोने में बैठे रहेंगे, कभी-कभी शरीर फुला कर बैठे रहते हैं या उनके आँख में से पानी आएंगे, वो खाना नहीं खाएंगे, खा-, उनका भूख जो है वो बिल्कुल मर जाएगा। तो आप देखेंगे वो खाना खाना बिल्कुल छोड़ देंगे, वो खाना नहीं खाएंगे क्योंकि उनके शरीर में भी अब भी पॉइजन है। तो उसके लिए उनका शरीर धीरे-धीरे वीक होने लगेगा और उसके बाद आपके बर्ड्स मर जाएंगे। तो ऐसे सिम्टम्स अगर आप देखें, ठीक रिसेंट बाद जब आपने कोई केमिकल स्प्रे यूज़ किया है या कोई केमिकल मेडिसिन यूज़ किया है, उसके बाद अगर आप देखें कि आपके बर्ड्स में ये सारे सिम्टम्स हो रहे हैं तो आपको समझ जाना होगा कि आपके बर्ड्स ने वो केमिकल या वो पॉइजनस केमिकल्स वो खा लिए हैं। तो तब आपको उसका treatment करना होगा तुरंत, नहीं तो आपके बर्ड्स धीरे-धीरे मरने के कगार पर पहुंच जाएंगे। तो इसलिए तब जब आपको, जब कोई स्प्रे, केमिकल स्प्रे यूज़ कर रहे हो तो आपको हर रोज़ उसको अच्छी तरह से ऑब्जर्वेशन में रखना होगा। हर बर्ड्स को आपको देखना होगा कि उनके अंदर वो सारे सिम्टम्स आ रहे हैं या नहीं। अगर आ रहे हैं तो क्या करना है वो मैं बताऊंगा, अगर नहीं आ रहे हैं तो वो आपका लक है। लेकिन मैं कहूँगा आप केमिकल मेडिसिन यूज़ ना करें, जैसे कि मैंने पहले कहा, आप हमेशा नेचुरल चीज़ें यूज़ करें। कैसे करना है वो मैंने एक वीडियो में बताई है। तो दोस्तों अब क्या किया जाए जब आपके बर्ड्स ने वो पॉइजनस केमिकल्स खा लिए हैं, तो अब क्या करें? तो सबसे पहली बात, आपको पूरे केज को साफ़ करना होगा अच्छी तरह से। तो इसलिए आप कोई और छोटा सा केज लीजिए, उसमें सारे बर्ड्स को अलग करके रखिए। उसके बाद वो जब आपका केज है जिसमें बर्ड्स रहते हैं, उस पूरे केज को अच्छी, अच्छी तरह से साफ़ कर दीजिए। उनके पॉट्स को, उनके अंदर अगर आपने कोई कारपेट की तरह, प्लास्टिक की तरह अगर कुछ बिछा कर रखा है वो सब, उनके खाने के पॉट, पानी के पॉट, हर एक चीज़ को आपको अच्छी तरह से साफ़ करना होगा ताकि उसमें और कोई केमिकल ट्रेसेस ना रहे। तो उन्हें अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद जब आप उन्हें वापस रख रहे हो तब आप बर्ड्स को क्या दें। दोस्तों उसके बाद आपको बर्ड्स को कुछ मेडिसिन प्रोवाइड करनी होगी। दोस्तों इस वक्त आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है एंटीबायोटिक्स की, लेकिन दोस्तों एंटीबायोटिक्स हर वक्त इस्तेमाल करना सही नहीं होता। एंटीबायोटिक्स के कई साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, तो आप एंटीबायोटिक्स जितना कम कर सक होना कम यूज़ कर पाए उतना अच्छा। आप हर किसी चीज़ के, हर कोई, बहुत लोग हर कुछ भी अगर कुछ भी हो जाए बर्ड्स को, कोई भी छोटा मामूली डिजीज़ हो तब भी वो एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। इससे उनकी बॉडी की ताकत कम हो जाती है, उनके बॉडी में कई तरह के साइड इफ़ेक्ट्स दिखाई देते हैं, तो इसलिए एंटीबायोटिक्स कम करना चाहिए। लेकिन जब आपके बर्ड्स ने कोई पॉइजनस चीज़ खा ली हो तब आपको एंटीबायोटिक्स यूज़ करना होगा, लेकिन आप डायरेक्ट एंटीबायोटिक यूज़ ना करें। उससे पहले जब आप एंटीबायोटिक्स यूज़ करने की डिटरमिन्ड हो तो उससे पहले आपने पूरे केज को साफ़ कर दिया, आपने बर्ड्स को रख दिया, तो अगले दिन से करीब तीन दिन तक आप अपने बर्ड्स को लिवर टॉनिक प्रोवाइड कीजिए। दोस्तों मैं जो लिवर टॉनिक इस्तेमाल करता हूँ, जैसे मैंने एक वीडियो में दिखाया था, हिमालय का लिव 52, ये जो दवाई है इसे मैं इस्तेमाल करता हूँ लिवर टॉनिक के रूप में। ये बहुत बढ़िया लिवर टॉनिक है क्योंकि मुझे बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलता है इससे, तो मैं ये इस्तेमाल इस्तेमाल करता हूँ। अगर आपके जान पहचान में और भी अगर कोई बेहतर लिवर टॉनिक है तो आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं कि आप कौन सा लिवर टॉनिक यूज़ करते हो, तो हमें भी जानने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों हिमालय का लिव 52 मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप उसे इस्तेमाल कर सकते हो। आप तीन दिन तक लिवर टॉनिक को प्रोवाइड कीजिए, उसके बाद आप एंटीबायोटिक दीजिए। कुछ लोग डायरेक्ट एंटीबायोटिक देना शुरू करते हैं, मैं वो रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि एंटीबायोटिक बहुत पावरफुल चीज़ होती है, कभी-कभी बर्ड्स उन्हें झेल नहीं पाते तो वो और बीमार हो जाते हैं, तो इसलिए पहले उन्हें लिवर टॉनिक प्रोवाइड करना पड़ता है। क्योंकि और उसके बाद जब आपने लिवर टॉनिक तीन दिन दिया, उसके बाद और तीन दिन एक दिन के गैप पे आपने तीन दिन लिवर टॉनिक दिया, उसके बाद एक दिन रेस्ट दीजिए, उसके बाद से फिर से तीन दिन आप एंटीबायोटिक दीजिए। एंटीबायोटिक जो मैं इस्तेमाल करता हूँ वो है टेट्रासाइक्लिन, वो एक पाउडर्ड मेडिसिन है, टेट्रासाइक्लिन लिक्विड में भी मिलता है, ये मेन कॉम्पोजिशन है। इसे अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से आप मार्केट में ढूंढ सकते हैं, मार्केट में मिलते हैं, लेकिन मेन जो कॉम्पोजिशन है वो है टेट्रासाइक्लिन। ये टेट्रासाइक्लिन पाउडर में भी मिलता है, सिरप में भी मिलता है, आप कोई भी एक ले सकते हो, उसे आपको प्रोवाइड करना होगा पानी के साथ मिलाकर। दोस्तों आपने जब इसे इस्तेमाल कर लिया, आपने लिवर टॉनिक दे दिया, टेट्रासाइक्लिन जो एंटीबायोटिक है वो भी दे दिया, उसके बाद फिर से एक दिन का गैप दीजिए। उसके बाद आपको देना होगा उनके डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए कोई डाइजेशन का दवाई। मैं जो इस्तेमाल करता हूँ वो है नियोपेप्टिन। ये जो नियोपेप्टिन दवाई है ये मैं इस्तेमाल करता हूँ। अगर आप कोई दूसरा इस्तेमाल करना चाहे तो आप कर सकते हैं। डाइजी डाइजेशन के लिए जो ये है, ये, ये सिर्फ उनका डाइजेशन इम्प्रूव नहीं करता, उनका भूख बढ़ाता है। क्योंकि जब मैंने पहले कहा, जब आपके बर्ड्स कोई जहरीला कुछ खा लेते हैं तो उनका भूख धीरे धीरे कम हो जाता है, वो खाना खाना छोड़ देते हैं। तो आपने जब ये दोनों मेडिसिन उन्हें प्रोवाइड की, उसके बाद उनको उनकी भूख बढ़ाने के लिए, उनकी डाइजेशन प्रॉपर्टीज़ को उन्हें इम्प्रूव करने के लिए आपको इस तरह की दवाई देनी पड़ती है। तो इसे आप दो से तीन दिन दीजिए। मैं न्यूपेप्टिन इस्तेमाल करता हूँ, आपके अगर जान पहचान में और भी कोई दवाई है तो आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसे आप इस्तेमाल ज़रूर करें। ये जो तीनों दवाई है, जैसे मैंने कहा, इस इस ऑर्डर में आपको आपको प्रोवाइड करना होगा। अगर आपके बर्ड्स ने कोई जहरीला कुछ खा लिया है तो तभी आपके बर्ड्स धीरे धीरे इम्प्रूव हो गए। अगर आपने कोई जहरीला चीज़ इस्तेमाल की है और आपके बर्ड्स ने उन्हें खा लिया है और बहुत दिनों से उनमें सिम्टम्स आ रहे हैं, लेकिन आपने उन्हें अनदेखा कर दिया, बहुत दिन बीत चुके हैं, आपके बर्ड्स एक अलग एक क्रिटिकल लेवल में पहुंच गए, तब अगर आप कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल करें तब कोई कंप्लीट उस वो आ, उनके शरीर के ऊपर निर्भर हो जाता है, वो अब हमारे हाथों में नहीं रहता। इसलिए आप जब कोई केमिकल चीज़ इस्तेमाल कर रहे हो तो हमेशा हर रोज़ उन्हें ऑब्जर्वेशन में रखना चाहिए। मिनिमम आधा घंटा आप अपने बर्ड्स को टाइम दीजिए, उन्हें अच्छे से ऑब्जर्व कीजिए। नहीं तो अगर वो उस क्रिटिकल स्टेज में पहुंच गए तो उन्हें वहाँ से वापस लाना, उन्हें वहाँ से ठीक करना करीब करीब इम्पॉसिबल बात हो जाती है। तो इसलिए दोस्तों, जब आप इस्तेमाल कर रहे हो कि केमिकल मेडिसिन, उन्हें अच्छी तरह से ऑब्जर्वेशन में रखिए। अगर कोई बर्ड्स बीमार हो तो सबसे पहले लीवर टॉनिक इस्तेमाल करिए, उसके बाद कोई भी जो टेट्रासाइक्लिन जो मैं इस्तेमाल करता हूँ वैसी कोई एंटीबायोटिक इस्तेमाल कीजिए। उसके बाद उनकी डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए मैं न्यूपेप्टिन इस्तेमाल करता हूँ, आप वैसे ही कोई डाइजेशन इम्प्रूव करने की दवाई इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी वो सारी दवाई जो आपको इस्तेमाल करनी है अगर आपके बर्ड्स कुछ poisonous खा ले तो। तो दोस्तों ये थी वो सारी बातें जो इस वीडियो की मेन टॉपिक थी। दोस्तों अगर आपके बर्ड्स ऐसे कुछ खा ले तो आपको यही सारी चीज़ें फॉलो करनी है जो मैंने कहा। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा वीडियो के शुरू में भी, अब भी वही कहता हूँ, आप जितना हो सके केमिकल मेडिसिन इस्तेमाल ना करें। जब आप कोई उसमें कोई जहरीला प्रॉपर्टीज़ हो, कोई केमिकल्स हो जो आपके बर्ड्स को मार सकते हैं, उनके उनके लिए जानलेवा साबित हो सकते हैं, तो उन चीज़ों से दूर ही रखना चाहिए बर्ड्स को। तो हमेशा नेचुरल चीज़ें जो है उन्हें इस्तेमाल करने की कोशिश कीजिए। उनके बारे में भी मैंने वीडियोस बनाई है, उन वीडियोस को देखिए, और आगे भी जो मैं वीडियोस बनाऊंगा उन्हें देखने के लिए इस वीडियो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है उसे दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए, और आपको अगर इस वीडियो से कोई फ़ायदा मिला, आपको अगर समझ आया इस वीडियो को कैसे, आपके बर्ड्स को कैसे treatment करना है, तो आप हमें फीडबैक दे सकते हैं हमारे चैनल को इम्प्रूव करने के लिए। हमें बताइए कि आपके बर्ड्स में क्या दिक्कत है, हम उन्हें सॉल्व करेंगे। आपका बर्ड्स के रिलेटेड कोई भी बर्ड्स हो, budgies, finches, Java, cockatiel, parakeet, आपके बर्ड्स जो बर्ड्स है, आपको अगर उनमें कोई दिक्कत आ रही है, आपको समझ नहीं आ रहा कि आप उन्हें कैसे टैकल करें, उन्हें ठीक कैसे किया जाए, हमें बताइए। पूरा कमेंट सेक्शन आपके लिए ही है, उसे इस्तेमाल कीजिए, हमें बताइए, हम आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप, आप हमारे साथ रहिए, आप हैप्पी रहिए, आपके बर्ड्स को हैप्पी रखिए और हमारे happy budgies यूट्यूब चैनल को देखते रहिए। बाय।